आप सभी भाइयों का गाइज सबसे पहले Sure Expert Support चैनल पे मेरा बहुत बहुत नमस्कार। और गाइज आप इस वीडियो को पूरा वॉच करने वाले हो और इस वीडियो से इन्फॉर्मेशन लेने आए हो तो मैं आपको निराश नहीं करूंगा, ये मेरा आपसे प्रॉमिस रहा। गाइज इस वाले वीडियो में अपन कवर करेंगे श्रीलंका और साउथ अफ्रीका के बीच जो दूसरा टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा उसमें क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं उसके बारे में अपन बात करेंगे। साथ में कौन से प्लेयर आपके लिए इस वाले मैच में इंपॉर्टेंट रहेंगे जिनको आपको अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम में रखना ही रखना है। साथ में गाइज मैं आपको इस वाले वीडियो में तीन से चार प्लेयर्स बताने वाला हूं जिनको आपको अपनी टीम में डेफिनेटली रखना है। अगर आप उन प्लेयर्स को अपनी टीम में नहीं रखोगे तो हो सकता है आपका इस वाले मैच में नुकसान हो जाए, इसलिए वीडियो को स्टार्टिंग से लास्ट तक वॉच करना है और एक काम जरूर से कर लेना है। अगर आप इस यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ में बेल आइकन की घंटी दबा के ऑल प्रेस कर देना ताकि आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। और भाई की मेहनत के लिए गाइज इस वीडियो को लाइक कर देना, क्योंकि अगर आपको लगता है इस वाले वीडियो में आपसे काफ़ी हेल्प हुई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना। और एक काम ज़रूर से कर लेना गाइज, इस वाले मैच की जो फाइनल टीम है, क्योंकि मैं जो आपको फाइनल टीम दिखाऊंगा ना उसमें कुछ भी चेंज होता है, तो फाइनल अपडेट के लिए टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट लिंक है, सिंपली क्लिक करना है और आप सीधे मेरे टेलीग्राम चैनल पे आ जाओगे, जहां पे मैं हर मैच की फ्री टीम प्रोवाइड करता हूं। अब गाइज मैं सीधा आपको इस वाले मैच की की प्लेयर्स पे ले जाता हूं। इसमें पहला नाम अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे नाम निकल के आता हूँ साउथ अफ्रीका की तरफ से बी फॉर्चून। बी फॉर्चून को गाइज आप देख सकते हैं केवल ग्यारह परसेंट लोगों ने अपनी टीम में ले रखा है, केवल ग्यारह परसेंट लोगों ने। और अगर आप लास्ट मैच को उठा के देखोगे ना, अगर आपने मैच को ढंग से देखा होगा, मैंने पूरा ढंग से मैच देखा है, उसमें गाइज केवल दो ही बॉलर थे साउथ अफ्रीका के जिन्होंने पूरे चार ओवर बॉलिंग कराई थी, जिसमें बी जेड फॉर्चून था और दूसरा एनरिच नॉर्टेज था। इसने भाई ने चार ओवर बॉलिंग कराई थी जहां पे छः की इकोनॉमी से केवल चौबीस रन दिए थे और एक विकेट निकाल के दिया था। तो इतनी बढ़िया बॉलिंग करने वाले प्लेयर को केवल ग्यारह परसेंट लोगों ने ले रखा है, तो गाइज ये बहुत गलत है। इसको आप अपनी टीम में जरूर रखना, चाहे आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो या ग्रैंड लीग की, ये प्लेयर आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो पहला प्लेयर है जो कि सेकंड टी ट्वेंटी मैच में आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, उसका नाम है बी जेड फॉर्चून। अब दूसरा नाम गाइज यहाँ पे निकल के आता है, वो आता है एनरिच नॉर्टेज का। एनरिच नॉर्टेज को केवल इकतालीस परसेंट लोगों ने ले रखा है और इसने भी पूरे चार ओवर बॉलिंग कराई थी और बॉलिंग भी बहुत अच्छे कराई थी। तो इस वाले मैच में भी चांस है कि ये दो से तीन विकेट आपको निकाल के दे दे दूसरे टी ट्वेंटी मैच में। और अगर इसकी फॉर्म की बात करूँ तो चार ओवर में उनतीस रन इस भाई ने दिए थे और एक विकेट निकाल के दिया था। तो ये दो बॉलर मैंने अभी तक आपको साउथ अफ्रीका के बताए हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए इस वाले मैच के लिए होने वाले हैं। गाइस इस वाले वीडियो में आपके लिए गिव अवे रहेगा। गिव अवे के लिए मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा, इस वीडियो में मैं कभी भी पूछ सकता हूँ, उसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जाके दे देना। जिस भी बंदे का आंसर सही होगा उसका टेलीग्राम में नाम अपडेट कर दिया जाएगा और उसको प्राइस पहुंचा दिया जाएगा। बस उसके लिए कंडीशन है, आपने वीडियो को लाइक किया हो, वीडियो को लास्ट तक वॉच किया और चैनल को सब्सक्राइब किया, यह आपके हाथ की चीज़ें आप कर सकते हो। और टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है।
तीसरे प्लेयर का नाम गाइज आपको बता देता हूँ, यहाँ पे आता है क्वांटन डीकॉक का। क्वांटन डीकॉक को 94% लोगों ने ले रखा है, बट आप इसको इस वाले मैच में ड्रॉप मत कर देना, क्योंकि ये लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और साउथ अफ्रीका का सबसे बढ़िया बैट्समैन है। ये हर मैच में कंसिस्टेंटली 20 से 30 रन बना के देता है और लास्ट मैच में भी अगर आप उठा के देखोगे तो लास्ट मैच में भी इसने 36 रन बनाए थे और एक बहुत बढ़िया इनिंग खेली थी। तो क्वांटन डीकॉक आपके लिए तीसरा प्लेयर रहेगा जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, जिसको आपको अपनी टीम में रखना ही रखना है। तो गाइज मैंने साउथ अफ्रीका के आपको तीन प्लेयर्स बताए जिसको आपको अब कोशिश करना है अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की हर टीम में रखने की, क्योंकि ये प्लेयर्स है की। बाकी गाइज मैं आपको पूरी प्लेइंग 11 स्टैट्स, हर प्लेयर का एक एक प्रीव्यू, सारी डिटेल एनालिसिस दूंगा, क्योंकि आप एक्सपर्टाइज चैनल पे आए हो जहां पे एक्सपर्टाइज नॉलेज आपको मिलेगी, आपको यहाँ फालतू बात नहीं की जाएगी। तो इसलिए बस वीडियो को लास्ट तक वॉच करिएगा, आपसे रिक्वेस्ट है। उसके बाद श्रीलंका की तरफ से बात कर लेते हैं। श्रीलंका की तरफ से नाम आता है धनंजय डी सिल्वा का। धनंजय डी सिल्वा को केवल 30% लोगों ने ले रखा है। क्यों ले रखा है मैं आपको बता दूं, क्योंकि भाई ने लास्ट मैच में केवल दो ही ओवर कराए थे जहां पे इसने 6 रन देकर 0 विकेट निकाले थे। बट आपको बता दूं आप इस प्लेयर को ड्रॉप मत करना, क्योंकि श्रीलंका के गई जो 3-4 ऑलराउंडर है ना, उनको कोशिश करना अपनी हर टीम में रखने की। तो उसमें पहला नाम धनंजय डी सिल्वा का आता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर है, मिडिल ऑर्डर में आकर खेलता है और आपको 1 से 2 विकेट इस वाले मैच में निकाल के दे सकता है। तो धनंजय डी सिल्वा आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद गई दूसरा नाम यहाँ पे निकल के जिस प्लेयर का आता है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, जिस प्लेयर का नाम है यहाँ पे डी शंका का। डी शंका को गई 62% लोगों ने ले रखा है और क्यों ले रखा है मैं आपको बता दूं, क्योंकि ये मिडिल ऑर्डर में आकर बैटिंग करता है और लास्ट मैच में इसने 16 रन बनाए थे, साथ में एक इंपॉर्टेंट विकेट भी निकाला था। तो ये प्लेयर भी आपको श्रीलंका की तरफ से खेलता हुआ मिलेगा और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए इस वाले मैच के लिए होने वाला है। तो अभी तक भाई मैंने दो प्लेयर बताए हैं जो कि श्रीलंका के हैं, धनंजय डी सिल्वा और डी शंका। तीसरा नाम गाइस यहाँ पे जिस प्लेयर का आता है जिसके बारे में पहले लोगों को पता भी नहीं था, जिसका नाम है एम तिस्खाना। इसके बारे में गाइस मैंने अपने टेलीग्राम पे अपडेट किया था, जो भी मेरे टेलीग्राम यूजर्स हैं उनको मैंने बोल दिया था इसको अपनी टीम में रख लेना, क्योंकि ये पूरे 4 ओवर बॉलिंग कराने वाला है। और आप देख सकते हैं इसने पूरे 4 ओवर बॉलिंग कराई थी और 4 ओवर में भाई ने 35 रन देकर एक इंपॉर्टेंट विकेट निकाला था। तो एम तिस्खाना भी आपके लिए इस वाले मैच के लिए की प्लेयर्स होने वाला है। तो गाइज अभी तक के जो मैंने आपको प्लेयर्स बताए हैं उनको आपको अपनी टीम में डेफिनेटली रखना ही रखना है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए इस वाले मैच के लिए होने वाले हैं। इस वाले मैच का गाइज गिव अवे का क्वेश्चन मैं आपसे पूछ लेता हूँ, इस वाले मैच में सबसे ज़्यादा चौके कौन सा प्लेयर मारेगा? इस वाले मैच में सबसे ज़्यादा चौके मतलब फोर्स, सबसे ज़्यादा फोर कौन सा प्लेयर मारेगा, उसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जाके दे दीजिए। जिन भी बंदों का आंसर सही होगा उनको प्राइस पहुंचा दिया जाएगा, क्योंकि लास्ट मैचों के लोगों को प्राइस पहुंचा दिया गया है। जिन लोगों के पास नहीं पहुंचा है उन्होंने एक गलती करी होगी, उन्होंने वीडियो को लाइक नहीं किया होगा, लास्ट तक वॉच नहीं किया होगा या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा। अगर आपने ये तीनों काम किए तो आपको डेफिनेटली प्राइस पहुंच, पहुंच गया होगा। अब गाइज इस वाले मैच का मैं आपको फुल स्टैट डिटेल प्रीव्यू दिखा रहा हूँ, तो अब आप वीडियो के साथ बने रहना। गाइज देखो साइड में आपको मोबाइल स्क्रीन दिख रही है, उसमें गाइज मैं आपको सबसे पहले श्रीलंका और साउथ अफ्रीका के प्लेयर के स्टैट्स बता रहा हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है।
श्रीलंका की तरफ से अविष्का फर्नांडो और दिनेश चांदीमल दोनों आपको इस वाले मैच में ओपन करते हुए दिख जाएंगे। और अविष्का फर्नांडो के अगर रिकॉर्ड की बात करो लास्ट टी ट्वेंटी मैच की तो ग्यारह जीरो छः, तो फॉर्म बिल्कुल भी अच्छी नहीं चल रही। लास्ट तीन मैच की परफॉर्मेंस कहती है कि ये टी ट्वेंटी मैच में अच्छा नहीं कर रहा है। अगर आपको इसको रखना है तो अपनी ग्रैंड लीग की टीम में रखना, स्मॉल लीग में मैं सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि लास्ट तीन मैच से कंटिन्यू फ्लॉप हो रहा है। हो सकता है इस वाले मैच में चल जाए क्योंकि क्रिकेट अनप्रिडिक्टेबल गेम है, बट फॉर्म इसकी फॉर्म अच्छी नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे दिनेश चांदीमल की बात करूँ, लास्ट मैच में छियासठ रन करके गया था, टीम का विकेट कीपर बैट्समैन है और इक्कीस का एवरेज है टी ट्वेंटी का। तो मेरे हिसाब से फर्नांडो के कंपेयर में चांदीमल आपके लिए बेस्ट रहेगा और आप इसको अपनी टीम में ज़रूर से रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे बात करें बी राजा पास्का और सी असलांका की, जो दोनों आपको मिडिल ऑर्डर में खेलेंगे। बी राजा पास्का को तो मैं आपको बोलूँगा कि ड्रॉप कर देना, कोई अच्छी फॉर्म में नहीं है। और वहीं अगर सी असलांका की बात करूँ तो आप टी ट्वेंटी में लास्ट मैच का रिकॉर्ड देख सकते हैं, छः रन बनाए थे, बट ओडीआई का रिकॉर्ड आपको उसको ज़रूर से देखना पड़ेगा। जो ओडीआई सीरीज गई थी वहाँ पे सैंतालीस, सतहत्तर और बहत्तर ये परफॉर्म करके गया था तीन मैचों में। तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है इस तीसरे दूसरे टी ट्वेंटी मैच में, जिसका नाम है सी असलांका। गाइज आपको बता दूं ये वाला मैच भी है ना कोलंबो में ही खेला जाएगा, सेम ग्राउंड पे खेला जाएगा, इसलिए मैंने आपको पिच के बारे में ज़्यादा नहीं बताया है। और आपको पता ही है पहला मैच साउथ अफ्रीका वॉन करके आया है, इसलिए गाइज मैं आपको फालतू की चीज़ों में आपको नहीं पढ़ना चाहता जो आपको ज़्यादा मैटर नहीं करती है, क्योंकि आप उसके बारे में ऑलरेडी डिटेल में पढ़ लिया है। आपको वो चीज़ बतानी है जो आपको सेकंड टी ट्वेंटी मैच में टीम बनाने में बहुत काम आएगी। और गाइज इस वाले मैच की टीम बहुत अटके होने वाली है, तो प्लीज़ आप वीडियो को लास्ट तक वॉच करना और टीम जरूर से देख के जाना, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अभी भी बहुत से भाइयों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है, गाइज आपका सपोर्ट नहीं मिलेगा ना तो मज़ा नहीं आने वाला। मैं आई-, आपके लिए आईपीएल के लिए ऐसे ऐसे कंटेंट लेके आने वाला हूँ, ऐसे ऐसे इन्फॉर्मेशन लेके आने वाला हूँ कि आप आईपीएल में फाड़ के रख दोगे। उसके लिए मुझे आपका सपोर्ट चाहिए, बस आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल बटन प्रेस कीजिए ताकि आपके आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच जाए। इसके बाद यहाँ पे D Shankar, W Hasaranga, Dhananjay de Silva, ये तीन की ऑलराउंडर्स हैं जो कि श्रीलंका के हर मैच में परफॉर्म करके देते हैं, जिनको आपको रखना ही रखना है। Dhananjay de Silva last match में फ्लॉप हो गया, बट आप इसके अगर रिसेंट, अ, फॉर्म की देखोगे ओडीआई की तो आप देख सकते हैं इकतीस रन, चौवालीस रन, बारह रन, एक विकेट, तो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। इसके अलावा डी शंका की बात करूं, ओडीआई में इसने कुछ खास नहीं किया था, बट टी ट्वेंटी में रिकॉर्ड इसका बहुत अच्छा रहा है। टी ट्वेंटी में ये बहुत अच्छा करके देता है, ओडीआई में नहीं करता, बट टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड इसका अच्छा है, सोलह रन एक विकेट, पचास रन सात रन, तो आप इसको रख लेना। इसके अलावा डब्ल्यू असरंगा तो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला ही है, क्योंकि ये ओडीआई में भी अच्छा करता है और टी ट्वेंटी में भी अच्छा करता है। और ओडीआई की आप देख सकते हैं दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, और अगर टी ट्वेंटी की बात करूँ दो विकेट, एक विकेट, चार विकेट, दो विकेट, तो डब्ल्यू असरंगा आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो ये तीन ऑलराउंडर जो है जो की रहेंगे, जो आपके लिए स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों की टीम में आपके होने ही होने चाहिए।
उसके बाद गाइस यहाँ पे बात करें सी करुणा रत्ने की, 22 रन बनाए थे लास्ट मैच में और ओडीआई का भी रिकॉर्ड आप देख सकते हैं 16 रन 36 रन 2 विकेट। कोशिश करना अपनी टीम में अगर आपको एक प्लेयर कोई सा आपको लग रहा है कि आपको रखना चाहिए तो आप सी करुणा रत्ने को रख सकते हैं क्योंकि आपको निराश नहीं करेगा। उसके अलावा यहाँ से डी चमीरा की बात कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट बॉलर है, ओडीआई में भी काफ़ी अच्छा करके गया था और टी ट्वेंटी में लास्ट चार मैचों में पाँच विकेट ले जा चुका है, तो कंसिस्टेंट बेस पे विकेट ले रहा है। फॉर्म की बात करूँ तो अच्छी फॉर्म है, ओडीआई की फॉर्म की बात करूँ तो वहाँ पे भी बहुत अच्छी रही थी, तो ये प्लेयर आपके लिए ओवरऑल बहुत ही बढ़िया है। इसके अलावा एम टिस्काना एक विकेट लिया था और अकेला धनंजय का टी ट्वेंटी रिकॉर्ड आप देख सकते हैं, लास्ट तीनों मैचों में एक भी विकेट नहीं लिया है, तो इसको आप ड्रॉप कर सकते हैं। तो इससे स्टैट से मुझे एक चीज़ पता लगी है कि अकेला धनंजय और अविष्का फर्नांडो दोनों है ना, वो टी ट्वेंटी में इतना कुछ खास नहीं करते, बी राजा पास का भी खास नहीं करता, खास तौर से डी शंका बहुत अच्छा करता है, हसरंगा बहुत अच्छा करता है, धनंजय डी सिल्वा का रिकॉर्ड बहुत अच्छा रहा है टी ट्वेंटी का, और साथ में डी चमीरा। तो ये श्रीलंका के कुछ की प्लेयर्स है जिसको अपन अपनी टीम में रखेंगे और एक बैलेंस टीम बना पाएंगे। साउथ अफ्रीका के गाइस प्लेयर स्टैट्स में आपको दिखा देता हूं। यहाँ से क्वांटन डिकॉक और रीजा हेंड्रिक्स ओपन करेंगे। रीजा हेंड्रिक्स का टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड अपने आप में बहुत ही बढ़िया है और इस वाले मैच में भी ओपन करेगा। और अगर आप लास्ट पांच मैच की परफॉर्मेंस देखोगे तो आप देखना अड़तीस, सिक्सटी नाइन, सत्रह, बयालीस, तो मतलब अपने आप में कंसिस्टेंसी इसके साथ बनी हुई है और आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर है रीजा हेंड्रिक्स। और क्वांटन डिकॉक का तो ओवरऑल रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है और तैंतीस का एवरेज है, ओपन करेगा तो आप रख लेना। इसके अलावा ए मकाराम की फॉर्म की बात करूं तो ओडीआई में भी बहुत अच्छी चल रही थी और टी ट्वेंटी में भी बहुत अच्छी चल रही है। ओडीआई टी ट्वेंटी में देख सकते हैं अड़तालीस, साठ रन, एक विकेट, उनतालीस रन। और ओडीआई में बात करें तो छियानवे, इक्कीस, दो रन और एक विकेट, तो दोनों जगह बहुत अच्छा करके दे रहा है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। हेनरिच क्लासन का टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, ओडीआई में ही अच्छा करता है। टी ट्वेंटी में आप देख सकते हैं दो, सात, दस, तो ड्रॉप कर देना। इसकी जगह आप दिनेश चांदीमल को रखना जो आपके लिए इस वाले मैच के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। उसके अलावा यहाँ से कीलर मिलर के बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता दिया था, मिडिल ऑर्डर में आकर खेलता है और फर्स्ट ओडीआई में, फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच का वीडियो अगर आपने देखा होगा तो मैंने इन दो प्लेयर्स के बारे में खास तौर से बताया था, एक तो कीलर मिलर और एक डब्ल्यू असरंगा, इसको अपनी टीम में डेफिनेटली रख लेना। और आप देख सकते हैं लास्ट चार मैच में छब्बीस, अट्ठाईस, पिचहत्तर, छत्तीस, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, इसको भी आप अपनी टीम में डेफिनेटली रख सकते हैं क्योंकि काफ़ी अच्छा करके आपको इस वाले मैच में भी दे सकता है। इसके अलावा यहाँ से ड्वेन पेट्रियस आपको खेलता हुआ दिखेगा, रबाडा खेलता हुआ दिखेगा। केशव महाराज का मुझे चांस थोड़ा सा कम लग रहा है इस वाले मैच में, हो सकता है बाहर कर दें। बाकी बीजर फॉर्चून आपको लास्ट मैच में एक विकेट देकर गया था और पूरे चार ओवर बॉलिंग कराई थी, इंपॉर्टेंट है। एंड्रिस नॉटेज भी पूरे चार ओवर बॉलिंग कराई थी, इंपॉर्टेंट है। और टीजर शामसी का है ना टी ट्वेंटी में एक ही विकेट मिला था और थोड़ा बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव भी लगा था मुझे लास्ट मैच में, तो थोड़ा सा आप इस चीज़ को देख लेना।
गाइज सही लग रहा है ना, मतलब थोड़ा आपको लगता है कुछ चेंज करना चाहिए सेटअप में, आपके हिसाब से सही है, एक बार कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो श्रीलंका की तरफ से, ये साउथ अफ्रीका की तरफ से आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर जो रहेंगे इस वाले मैच के लिए क्विंटन डी कॉक रहेगा, रीजा हेंड्रिक्स रहेगा, ए मकाराम रहेगा। इसके बाद यहाँ पे किलर मिलर आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। इसके अलावा यहाँ से बीजेड फॉर्चून और एंड्रिस नॉटेज। और अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाने जा रहे हो तो ग्रैंड लीग के लिए आपके लिए की प्लेयर्स जो रहने वाले हैं इस वाले मैच में, की प्लेयर्स आएंगे ड्वेन पैट्रियस और डेविड मिलर। ये दोनों प्लेयर आपकी ग्रैंड लीग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और रबाडा को भी आप रख सकते हैं अपनी ग्रैंड लीग की टीम में। अब गाइस आपको वो प्लेयर्स बता देता हूं, जब जब श्रीलंका का साउथ अफ्रीका के साथ मैच हुआ है तो कौन से प्लेयर्स ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है उसके बारे में अपन बात कर लेते हैं। जिसमें दिनेश चांदीमल का 18 का एवरेज है और आप खुद देख रहे हो अच्छा कर रहा है, क्योंकि जब भी ये श्रीलंका साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट खेलती है तो दिनेश चांदीमल का बल्ला चल पड़ता है। इसके अलावा धनंजय डी सिल्वा का 16 का एवरेज है, कुशल परेरा खेलता नहीं है, डी शंका का 36 का एवरेज है और अविष्का फर्नांडो का केवल 6 का एवरेज है, इसलिए ये अच्छा नहीं कर रहा। टॉप विकेट टेकर है अकेला धनंजय और धनंजय डी सिल्वा, पर अकेला धनंजय मेरे हिसाब से तो अच्छा नहीं कर रहा है, अगर आप लेना चाहो रख सकते हो, बाकी ड्रॉप भी कर सकते हो। इसके अलावा साउथ अफ्रीका की तरफ से रन बनाने वाले हैं रीजा हेंड्रिक्स 40 का एवरेज, डेविड मिलर 24 का एवरेज, क्विंटन डी कॉक 15 का एवरेज है, रॉसी वैन डसन का 49 का एवरेज है, बट ये ओडीआई का है, टी ट्वेंटी में नहीं है। इसके अलावा ड्वेन पैट्रियस और टॉप विकेट टेकर रहेंगे यहाँ पे एंजेला फ्लिकोयो खेलेगा नहीं, टीजर शामसी, रबाडा, सिपेमाला खेलेगा नहीं और पैट्रियस को आप रख सकते हैं। ठीक है गाइस, तो मैंने आपको फुल स्टेट्स प्रीव्यू इस वाले मैच का बता दिया है, जिससे आप एक बेस्ट टीम बना पाओगे। जो मैं आपको स्टार्टिंग के प्लेयर्स बताता हूँ ना, वो प्लेयर्स को कोशिश करना अपनी अपनी टीम में जरूर लेने की, क्योंकि वो की प्लेयर्स होते हैं। उसके बाद जो मैंने आपको अभी डिटेल कंटेंट बताया, आपने अगर ध्यान से सुना होगा तो आप एक बेस्ट टीम बना पाओगे, जिससे आपको दिक्कत नहीं आने वाली। अब गाइस मैं आपको इस वाले मैच की ना फाइनल टीम दिखा देता हूँ, वो अपन इस वाले मैच की फाइनल टीम देख लेते हैं कि क्या टीम अपनी रहने वाली है। विकेट कीपर सेक्शन में बात कर लेते हैं। विकेट कीपर सेक्शन में आपके पास चार ऑप्शन है, Quinton de Kock, Dinesh Chandimal, Heinrich Klaasen और एम भानुका। एम भानुका तो खेलेगा नहीं तो ड्रॉप कर देना। हेनरिच क्लासन मैंने बताया था ओडीआई में ही अच्छा करता है, टी ट्वेंटी में रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। और क्विंटन डी कॉक और दिनेश चांदीमल दोनों बहुत अच्छा करते हैं टी ट्वेंटी में, तो दोनों को आप अपनी टीम में रख लेना, तो दोनों को मैं रख लेता हूँ। बैटिंग सेक्शन में रीजा हेंड्रिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, अविष्का फर्नांडो का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है टी ट्वेंटी का, डी शंका इंपॉर्टेंट रहेगा, किलर मिलर इंपॉर्टेंट रहेगा और बाकी और कोई बढ़िया नहीं है। तो यहाँ पे मकाराम, रीजा हेंड्रिक्स और डी शंका को रख रहा हूँ। बाकी किलर मिलर भी बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है क्योंकि कंसिस्टेंट बेस पे परफॉर्म कर रहा है हर मैच में, तो किलर मिलर को भी अपन रख लेते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में डब्ल्यू असरंगा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसके अलावा ड्वेन पैट्रियस भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा और यहाँ पे धनंजय डी सिल्वा को भी आप रख सकते हैं, बट लास्ट मैच में दो ही ओवर बॉलिंग कराई थी, वो थोड़ी सी क्वेश्चन मार्क है कि इसको दो ही ओवर बॉलिंग क्यों दी गई। बाकी अगर ये पूरे ओवर कराता है तो मैं आपको बता दूंगा कि अगर मेरे को न्यूज़ मिलती है कि इस वाले मैच में फुल ओवर कराएगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे आपको फाइनल अपडेट दे दूंगा।
बॉलिंग सेक्शन में देखो, मैं बॉलिंग सेक्शन में बी जेड फॉर्चून को अपनी टीम में रखने चाहूँगा, हेनरिच नॉर्टेज को अपनी टीम में रखना चाहूँगा और डी चमीरा को रखना चाहूँगा, क्योंकि इनने पूरे चार चार ओवर बॉलिंग कराई थी और एक अच्छी बॉलिंग कराई थी। तो ये मेरी फाइनल टीम है, आप देख सकते हैं यहाँ पे Dinesh Chandimal, Quinton de Kock, Reeza Hendricks, David Miller, एक Markram, D Shanka, Dwaine Pretorius, W Hasaranga, इसके अलावा D Chameera, B Z Fortune और एनरिच नॉर्टेज। इसमें कोई चेंज होगा तो फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, तो आप टेलीग्राम को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। और कैप्टन वाइस कैप्टन का सिलेक्शन भी गाइज मैं आपको वहीं देने वाला हूँ, तो आप ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। तो मेरा वीडियो गाइज फुल इन्फॉर्मेटिव होता है, एजुकेशन पर्पज से होता है, और इस वीडियो को इतना टाइम देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आपको लगता है मुझे और कुछ भी आपको नॉलेज देनी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो में उस चीज़ को भी आपको प्रोवाइड कर पाऊँ। ठीक है भाइयों, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार।